हलो दोस्तों आप सब कर स्वागत है आपके अपनी चैनल हेल्थ टीप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ गुलाब चल की बारा बहतरिन फाइदी जान दंग रह जरूर देखें गुलाब का नाम सुनते ही हमें हमारे आसपास एक सुगंदित वादावरन का एसास होने लगता है गुलाब चल ताजे ताजे गुलाब के फूलों की पत्तियों यानि के पंखुडियों से निकला हुआ प्राकृतिक रस है गुलाब चल हमारे शरीर को अत्य बहुती आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं आठ से दस ताजे गुलाब के पंखुडियों को करीबन 15-20 मिनट के लिए पाने में उबाल ले इसके बाद इसे यूही 5-6 घंटे के लिए रहने दे ठंडा होने पर चान ले आप इस गुलाब चल को बोतल में भरकर फ्रिज म हैं तो आइए जानते हैं इसके कुछ गुड़ों के बारे में नमबर एक जुर्यों को करता है कम ये एक प्राकृतिक सौंदर्य प्रसाधन है इसका नियमित रोप से इस्तिमाल करने से त्वाचा सम्मंदित सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं चहरे पर आई हुई जुर्या भी खत्म होने लगती हैं गुलाब चल की सहायता से हम एक बहुत ही बैतरिन फेस पैक भी बना सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए दो चमच निम्बू करस चार चमच चंदन का पाउडर या मुलताने मिट्टी दो से तीन चमच गुलाब चल इन तीनों को मिलाकर आप अपने चहरे पर लगाएं तथा 15 मिनट के बाद चहरा साफ पानी से धोलें चहरे का रंग निखारने लगता है तथा चहरा तरो ताजान लगने लगता है नमबर दो स्कीन टैन होने से बचाता है गुलाब चल को इस्तमाल में लाने से सन बर्ण यानिकी स्कीन टैनिंग की समस्या भी दूर होने लगती है यदि आप तेज धूप में बाहर जाने से पहले अपने शरीर पर थोड़ा सा गुलाब चल लगाते हैं तो ठंडक का एहसा होने लगता है तेज धूप के बावजूद आपकी शरीर पर इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता नमबर तीन तेज धूप के कारण होने वाले सिर्दर्ध से रहात दिलाता है यदि आपको तेज धूप में बाहर जाने आने से सिर्दर्ध होता है तो एकदम ठंडे ग नीचे काले धबों से दिलाये चुटकारा कई बार आँखों के नीचे काले दाग धब्बे हो जाते हैं यदि आप रूई को गुलाब जल में टूबो कर 10 मिनट तक अपने आखों पर रखेंगे तो ये दाग दूर होने लगते हैं नमबर पांच आखों के ठकान करता है चलन होती हैं तो गुलाब जल में भीगी हुई रूई के टुकड़े को लगबक 15 मिनट तक आखों पर रखें और उसके बाद इसे ठंडे पानी से धोले आखों को तुरंद आराम मिलने लगता है नमर छे अच्छी नीद यदि आप रात को सोने से पहले गुलाब जल की कु मुहासों से चुटकारा दिलाता है इसके नियमित इस्तमाल से आप चहरे पर आए हुए मुहासों से चुटकारा पा सकते हैं ये आपकी त्वचा से धूल मिट्टी के गण हटाता है तदा त्वचा का सौंदर ये निखारने में एहम भूमी का निभाता है नमबर आठ गुलाब जल एक प्राकृतिक किटानू नाशक होने की वज़े से हमारे घाव जल्दी भढ़ने में आसान मिलती है नमबर नौ मुलाइम बालों के लिए यदि आप रात को सोने से पहले अपने सिर पर चार-पांच बूंदे गुलाब जल लेकर मालिश करें तथा सुब बालो में रोशी कम होती है गुलाब जल बालों के लिए एक बहुत ही अच्छा कंडिशनर है यह बालों को मुलाइम बनाकर उनमें चमक लाता है नमबर दस काम दर्थ गुलाब जल में कई प्रकार के औश्यदिय गुण भी पाया जाते हैं कान में दर्थ होने पर थोड़ी गुल दर्थ ठीक होने लगता है नमबर 12 मिठाई में उप्योग गुलाब जल का उप्योग कई प्रकार की मिठाईयों को बनाने में भी किया जाता है आत्यां तक खुश्बुदार होने के कारण गुलाब जल की थोड़ी भूंदे यदि मिठाई में डाले तो उसका स्वाद और ही पढ़ जाता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो उमीद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूशना चाते हैं या फिर आप जिससे आप अपने परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें तेंक यू